Okay, so today we are starting chapter number 24 that is punctuation and capital letters. Punctuation marks होते हैं, ठीक है, सिंबल्स होते हैं। जैसे यहाँ पे देखो फुल स्टॉप एक मार्क है, फुल स्टॉप कॉमा, ठीक है, क्वेश्चन मार्क, एक्सक्लेमेशन मार्क, ये सब एक मार्क है, इसी को पंक्चुएशन बोलते हैं। ओके, जैसे यहाँ पे देखो फर्स्ट सेंटेंस में Shubham plays badminton, Shubham badminton खेलता है, सेंटेंस कंप्लीट हुआ फुल स्टॉप लग जाता है। और ये स्क्वायर देख रहे हो ना, उसका अंदर फुल स्टॉप, ये स्क्वायर नहीं लगाना, ये तुमको दिखलाने के लिए बताया गया है, ठीक है, सिर्फ फुल स्टॉप लगाने का है। और जब भी नाम या सेंटेंस में जब भी स्टार्ट करते हो तो पहला लेटर जो होता है कैपिटल होता है, तो एस तुमको कैपिटल दिखेगा शुभम में। फिर नेक्स्ट है क्या, Deepu Rajan and Manika study in D A V public school, full stop. तो जब भी एक से ज़्यादा पर्सन के बारे में बात हो रहा, कोई भी चीज़ एक से ज़्यादा हो रहा है और एक ही चीज़ के बारे में बात हो रहा है, तो क्या होता है, कॉमा लगता है। तो पहला दो पर्सन के बीच में कॉमा और लास्ट दो पर्सन के बीच में एंड, मतलब जो ख़त्म होने वाला पर्सन है उसके पीछे एंड। ओके, तो कॉमा जो है ये तुम्हारा मार्क्स है, और कॉमा के बाद थोड़ा सा स्पेस देने का है। कंप्यूटर में जब टाइप करोगे ना, मोबाइल में, कंप्यूटर में, तो कॉमा के बाद एक स्पेस देने का है, नहीं दोगे तो एरर बता देगा। Why are you upset today, तुम क्यों उदास हो, तो क्वेश्चन पूछ रहा है तो क्वेश्चन मार्क, इंट्रोगेशन मार्क बोलते हैं इसको, इंट्रोगेटिव, ठीक है। What a pleasant surprise, जब कोई एक्साइटमेंट होता है अचानक से तुमको खुशी या फिर कुछ गम कुछ भी होता है एक्साइटमेंट में अचानक से, तो ये मार्क लगाते हैं हम, एक्सक्लेमेशन मार्क बोलते हैं इसको, ठीक है। एक लकीर होगा इस तरह से, नीचे एक, मैं उल्टा आई बोलो इसको, उल्टा आई बोल सकते हो ना, एक्सक्लेमेशन मार्क बोलते हैं ना। तो ये सारे मार्क्स ऑफ पंक्चुएशन है। <clears throat> सेंटेंस के एंड में लगता है, कभी-कभी बीच में लग रहा है, ठीक है। फुल स्टॉप कहाँ लगता है, तो जब भी कोई कंप्लीट सेंटेंस हम पूरा करते हैं तो लास्ट में फुल स्टॉप करते हैं। तो we use full stop to indicate the longest pause, मतलब कि एक लंबा पॉज। कभी भी सेंटेंस पढ़ते हो तो कॉमा के बाद थोड़ा सा ठहरने का, जैसे Deepu, Rajan and Manika study in D A V public school, कुछ बोलोगे नेक्स्ट तो फिर थोड़ा सा रुकने का है, ठीक है, तो long pause. And add assertive, ठीक है। Oceans are full of water, ठीक है, तो यहाँ पे देखो तुम एजर्टिव सेंटेंस है तो यहाँ पे फुल स्टॉप। इम्पेरेटिव सेंटेंस हो गया, डोंट मेक नॉइज, ये ठीक है, ये कर लोगे। मार्क ऑफ हैंड ये सब तो बता चुके हैं, ठीक है। जैसे यहाँ सरप्राइज तुमको दिख रहा है, व्हाट अ ब्यूटीफुल पेंटिंग, तो एक्सक्लेमेशन मार्क लगाओगे, ठीक है। How lucky is the boy भी सरप्राइज है। तो इसमें ये इसका एक्सरसाइज कर लेना, कुछ नहीं है इसमें ज़्यादा, ठीक है। मार्क्स के बेसिस पे क्वेश्चन है इसमें आएगा। कैपिटल लेटर्स का भी बता दिए क्या क्या कैपिटल लेटर्स कहाँ लगता है। तो कभी भी सेंटेंस का स्टार्टिंग में कोई भी लेटर दो, ठीक है, किसी का नाम आ गया, नदी का नाम आ गया, कोई भी इंपॉर्टेंट, जैसे D A V public school important चीज़ है ना, स्पेशल चीज़ है, तो ये कैपिटल लेटर्स में होगा, ठीक है।
देखो यहाँ पे ऐसे देखो अपसेट, अपसेट कोई खास वर्ड नहीं है तो वहाँ पे तुम कैपिटल लेटर बीच में नहीं लगाए। मनिका किसी पर्सन का नाम है तो एम देखो कैपिटल लेटर्स है, तो ये सब कैपिटल लेटर्स पढ़ा चुके हैं प्रीवियस चैप्टर्स में, देख लेना। Okay, we will meet in the next chapter. Okay then, God bless you all, study well. Okay.